और मोदी अगर तेरे में दम है ना, अगर तू एक बाप की औलाद है तो ईवीएम को साइड पे करके इलेक्शन करवा, फिर देखूंगा तेरे में क्या दम है और क्या नहीं। वो चीज करवाना चाह रहे हैं ये गांडू, जो ये चाहते हैं। अगर इन गांडुओं में दम है ना, जो ये बैठे हुए हैं कुर्सियों पे, नहीं तो इस बार 24 में ऐसी गांड पे लत मारेंगे कभी ढूंढे नहीं भी मिलोगे।
पश्चिम बंगाल।
वो ईवीएम ही इनकी है, तो इसलिए उस ईवीएम से बचने के लिए अपनी वोट ही ना डालो।
नमस्कार, मैं हूं देव। इस समय आप देख रहे हैं Loktantra TV. दलित महापंचायत यहां पर की गई है कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में, जब लगातार पंजाब और हरियाणा तमाम ऐसे प्रदेश से लगातार यहां पर लोग आए हैं और सबने एक ही बात की लगातार दरकार की है कि आने वाले समय में जो 2024 का चुनाव है, उससे पहले जो प्रदेशों में चुनाव है उसका कितना असर पड़ेगा। किसान आंदोलन को लेकर Mahant Jasbir Das जी हमारे साथ मौजूद हैं। कैसे देख रहे हो सर तमाम चीजों को, आज यहाँ पर दलित महापंचायत में आप आए हैं?
सबसे पहले तो जी ये जो गुज्जू जी बैठे कहते थे भी ये तो किसान ही नहीं है, ये तो इनके साथ तो कुछ नहीं है, ये तो चंद लोग आगे बैठे हुए हैं, उनको आज दिखाना चाहूंगा भी ये आज जो दलित समाज है वो भी हमारे साथ आके खड़ा हो गया है। डॉक्टर उदित राज जो दलितों के सबसे बड़े नेता हैं, उन्होंने पंचायत बुलाई थी, ये उन्होंने घोषणा की है भी दलित समाज भी किसानों के तीनों मुद्दों पे किसानों के साथ खड़ा है। और वो आज दलित समाज ने भी ये पूरा हंगारा दे दिया भी हम भी जब तक ये काले कानून वापस नहीं होंगे हम भी रोजगार पे नहीं जाएंगे। हम भी रोजगार की जो कमाई है वो हम जो अपना पेट भरने के लिए कर रहे थे वो हम किसानों के आंदोलन में लगाएंगे। और ये काले राग जो कानून है इनको वापस कराएंगे कराएंगे, क्योंकि ये काले कानून वापस ना होने से किसान तो मरेगा ही मरेगा, पूरा हिंदुस्तान खत्म होगा। उसको देखते हुए आज दलित समाज भी जाग उठा है और आज डॉक्टर उदित राज जी की अगुवाई में दलित समाज ने पूरा ये अनाउंस कर दिया है। और जो ये मोदी जी अब कहते हैं बातें भी हाँ जी पश्चिम बंगाल में इलेक्शन आ गई है और तमिलनाडु में, असम में, पौंडीचेरी में और केरल में, तो मोदी अगर तेरे में दम है ना, अगर तू एक बाप की औलाद है तो ईवीएम को साइड पे करके इलेक्शन करवा, फिर देखूंगा तेरे में क्या दम है और क्या नहीं। और मैं अपने किसान नेताओं को भी अपील करूंगा, भाई आपने गुजरात, असम जाइए, वेस्ट बंगाल जाइए, तमिलनाडु जाइए, केरल जाइए, पौंडीचेरी जाइए, लोगों को ये मत बोलिए भी बीजेपी के अगेंस्ट वोट डालो, लोगों को ये बोलो भी 2024 तक वोट का बाईकाट करो, क्योंकि जब तक ये ईवीएम नहीं जाएगी, चाहे हम जितना मर्जी लोगों को कह लें भी बीजेपी के अगेंस्ट वोट डालो, जीत वहां बीजेपी की होगी। जब तक हम वोट का बाईकाट करके अपना सुप्रीम कोर्ट को और इलेक्शन कमीशन को ये नहीं दिखाते ना भी लोग अब उठ के ईवीएम के विरोध में खड़े हो गए और अपने मत का यूज नहीं कर रहे हैं और वो दोबारा से हमें बैलेट पेपर दे, इसको मजबूर करने के लिए हमें वोट का बाइकाट करना चाहिए।
हाँ जी। महंत जी, आपने कहा कि तमाम प्रदेशों में जहां जहां पर चुनाव है वहां वहां जाएंगे आप, पंचायतें लगाएंगी, किसान पंचायत, तो किससे फायदा होगा इससे?
बिल्कुल होगा जी, क्योंकि जितने हमारे भाई हैं जो आज ईवीएम का बटन जाके दबाएंगे, चाहे वो तृणमूल कांग्रेस को दबाएं, चाहे वो लेफ्ट को दबाएं, चाहे वो ममता जी के साथ साथ कांग्रेस के जो कैंडिडेट खड़े होंगे उनको दबाएं, जब वो पोलिंग में बटन दबेगा, वो बटन दबाना तो उन्होंने उनके लिए है, पर जाना वो बीजेपी के लिए है। कोर्ट काउंटिंग तो बीजेपी वालों की बढ़ेगी, और जब हम उसी को वोट को डालेंगे नहीं तो वोट का परसेंटेज बढ़ेगा नहीं, तो वोट डलेंगे नहीं। अगर रहेगी जमानत जब्त, एक एक हजार वोट ही ना डला तो फिर वो जीत काहे की है।
महंत जी, दूसरी बात, दूसरा सवाल यह है कि सोशल मीडिया और ओटीटी जैसे प्लेटफॉर्म पर केंद्र सरकार का शिकंजा दिया जा रहा है, उसको कैसे देख रहे हैं?
इन्होंने तो वो करवा दिया जो ये खुद चाहते हैं। अगर इनमें दम होता, अगर मैं असल में इनमें दम नहीं है, इनकी वो ना क्या कहते होते हैं पकड़ती नहीं है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, वो थोड़ा वो नहीं होता, इनको पेट्रोल लगाने वाला तो बात वो लगा जाती है कि उसमें दम नहीं रहा। वो चीज करवाना चाह रहे हैं ये गांडू, जो ये चाहते हैं। अगर इन गांडुओं में दम है ना, जो ये बैठे हुए हैं कुर्सियों पे, और इनमें अगर असली है तो वो करें जो जनता चाहती है, अपने दिमाग से और अपने बच्चों के पालन पोषण के लिए और अपने घर भरने के लिए ना करो, जनता का सोचो, जनता के लिए करो, तभी तुम जनता की चुनी सरकार कहलाओगे। नहीं तो इस बार 24 में ऐसी गांड पे लत मारेंगे, कभी ढूंढे नहीं भी मिलोगे।
तो पश्चिम बंगाल जाएंगे किसान?
सब जाएंगे जी, अकेले पश्चिम बंगाल नहीं जाएंगे हम, तमिलनाडु भी जाएंगे, केरल भी जाएंगे, सिक्किम भी, असम भी जाएंगे, पौंडीचेरी भी जाएंगे, पांचे के पांचों राज्यों में जाएंगे। पर मैं अपनी तरफ से बेनती कर रहा हूं, क्योंकि हमारे किसान भाई भोले भाले हैं, उनको अभी पता नहीं है, वो सोचेंगे भी वोट डालेंगे हम इनके अगेंस्ट, सरकार भगाएंगे, पर वोट अगेंस्ट भी डालेंगे पर डलेगी ईवीएम ही से, वो ईवीएम ही इनकी है, तो इसलिए उस ईवीएम से बचने के लिए अपनी वोट ही ना डालो।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।